दोस्तो आज का हमारा टूपिक रहेगा इन्हेमी जो पल्स बग द्वारा लिखा गया एक कहानी है यह कहानी बहुत ही अच्छी लगेगी जब आप इसको पड़ोगी तो तो पल्स बग जो राइटर है उथर है इनका जन्म हुआ था 26 जुन 1892 को और यह डाइड वे थे 6 मार् दोस्तो इनका फूल नेम है पर्ल कमफोट सीडेन स्ट्रिकर बग तो यह इनका फूल नेम है दोस्तो मैं बता दो कि सीवाज एन अमेरिकन राइटर एक यह अमेरिकन राइटर थी नोबलिट थी ठीक है और इनको जाना जाता है दा बेस्ट सेलिंग नोबेल इन दे यह इनके लिए इनको जाना जाता है और यह जो है United States में सबसे ज़्यादा इसको बेचा गया है ना यह Nobel और which one are the pleasure prize in 1932 और इनके लिए इनको pleasure prize भी मिला ठीक है Nobel के लिए और मैं बता दूँ कि in 1938 बग becomes the first American woman to win Nobel Prize in Literature मतलब यह एक ऐसी author थी नॉबलिष्ट थी जिनको जो है first American woman के लिए इनको Nobel Prize मिला था लिट्रेचर में दोस्तों मैं इनके occupation की बात करता हूँ तो एक writer थी और teacher थी इसके setting की बात करो तो यह जो कहानी है जो कहानी है the enemy ये कानी जो है साल deprabe ने जप्रcych लख ऑना से सपान हे और आमेरिका और जापन के बीत यूद्फ चल रहा होता है तो यह जो है इसकी setting है आब जपानी अमेरिकों के प्रती इनमेज थे जपानी अमेरिकों के प्रती इनमिज थे सतुरुता थे और अपनी धर्ती पर पाय जाने वाली किसी भी अमेरिकन को मारने के लिए जो यह तयार थे तो यह उस समी की बात है 1941 की जब अमेरिका और जपान में यूद चल रहा था तो दोस्तों मैं अगर इसकी केरेक्टर की बात करता हूं ं तो character इसमें जो है first character है doctor Sadao Hoki जो एक American दवारा प्रसिख्षत एक जपानी doctor है और second character है Sadao's father है ना ये तो ये अपने बेटे की सिख्षा को लेकर बहुत चिंती थे और एक सच्चे देश भग थे third character है Hana Hana जो है doctor Sadao की पत्नी है American में मिली थी और दोस्त बनी फी जापान में इन होने दोनों साधी की नेक्स्ट करेक्टर है टोम एक अमेरिकन युद बंदी है अमेरिकन नो सेना का एक सेनिक है नेक्स्ट करेक्टर है बुढ़ा जेनरल एक बिमार जापानी सेना है जेनरल जिसे ओपरेशन की जरुवत थी और क्योंड डॉक्टर सदाव पर ये भरुशा करता था नेक्स्ट करेक्टर है एक अधिकारी है ना है अफिसर ये जनरल का दुद था है ना और नेक्स्ट करेक्टर है माली डॉक्टर सदाव की घर का एक बुढ़ा माली था और नेक्स्ट करेक्टर है यह मी है ना हाना की नोकरानी ठीक है और नेक्स्ट करेक्टर है रसुया जो डॉक्टर सदाओ के घर का एक पुराना रसुया था तो समुदर के पास संक्रेत समुद्र तरट पर बना एक घर है और यहीं जो है कहानिтесь Πलिए किसे कहानी चलिए हुके स्थाट मात यह गहानी लेक जपानी कहानी है जिसका नाम सदा जाता है घृऴंसंकट में पढ़ जाता है यह तक की बात है जब जपान और अमेरिका की बीच यूद चल रहा होता है और एक अमेरिकी सेनिक समुद्रे में बहकर सदाओ की चोकट पर आ जाता है अब सदाओ घोर संकट में पढ़ जाता है उसे यह समझ में नहीं आता है कि उस आदमी को पूलिस को सोप या एक डॉक्टर होने के नाते उसका ट्रीटमेंट करें तो लेकिन अब वह आदमी बुरी तरह खायल था तो डॉक्टर होने के नाते सदाओ को प्रसिक्षिन मिला था कि जहां तक संभव उन्हें प्रत्यक बेक्ति का जीवन बचाना चाहिए इसलिए उस आदमी की राष्ट अश्येता की भावना के उपर मानवता की जीत के बारे में है उन्हें स्टाट होता है एक साम जब सदाओ और उसकी पत्नी हाना अपने घर के बरामदे पर खड़े होकर समुद्र की उर्देख रहे थे उन्हें ने देखा कि एक ठाका हुआ आदमी किनारे पर बाह रहा है ज अब एक अमेरिकन से जो एक कैदी की तरह लग रहा था जो किसी तरह भागा था वह उनका सत्रुथा इन्हेमी था अपने देश के पोलिटिकल माउल को देखते हुए वे जानते थे कि एक अमेरिकन को आश्रे दना आवेद है लेकिन फिर वह एक डॉक्टर के रूप में नेमी ही मानते हैं नौकर तो उन्हें छोड़ करके चले जाते हैं भाग जाते हैं सदाओ के नौकर क्योंकि सदाओ जो कर रहा है उसका जोखिम वो नहीं लेना चाहते हैं लेकिन सदाओ की पतनी हर तरह से अपने पतनी के साथ जो है खड़ी है अब दोस्तों सदाओ उस आदमी को ठीक करने में उसने इतनी मेहनत की है उसे मार दिया जाए और अंत में सदाओ अमेरिकन सेनी को भागने में मदद करता है और इस परकार जो है वो उसकी जान बचा लेती है दोस्तों मैंने इसको सोट में समझाने का प्रयास किया है अगर आप इस कहानी को पढ़ोगे कि इस पार्ट से में सीखी मिलती है कैसे कि प्यार और करूना हमें अन्य लोगों के प्रति एक अच्छा इंसान बना सकता है आब बताओ डॉक्टर सदाओ अमेरिका में पढ़ा था एक जापानी लेकिन जब वो अपने करतब ये पराया तो वो एक डॉक्टर था और डॉक् किसी को ट्रिटमेंट करना है ना